या अगर नहीं डरते हैं तो ये समझना चाहिए कि जो भी ऐसे लोग हैं जो समाज को पतन की तरफ लेके जा रहे हैं, कहीं भी छुपे हुए हों, चाहे वो बैकग्राउंड में हो, चाहे स्त्रियां हों, पुरुष हों, बड़ी बड़ी कंपनीज हों, कोई भी, एनीबडी, भगवान को सब कुछ पता है, देवी देवताओं को सब कुछ पता है, तो परिणाम तो भोगने होंगे उन्हें। इसीलिए कानून से नहीं डरते हैं, ठीक है। आप बुरा करने से नहीं डरते हैं, ठीक है। आपको किसी बदमाश से डर नहीं लगता है, वो भी ठीक है। समाज से नहीं डरते हैं, ठीक है। पर अगर भगवान से नहीं डरते हैं और आप ये सोचते हैं कि कुछ नहीं बिगड़ेगा और कुछ भी करते चले जाओ, तो ये भ्रम है। इसी को भ्रम बोलते हैं। प्रत्येक कर्म का हिसाब किताब होता है और होगा, चाहे वो जो भी हो। अच्छा इंसान है तो अच्छा भोगेगा और कोई बुरा है तो समझ सकते हैं। इसलिए जो भी फीमेल्स और जो भी पुरुष भी लड़के लड़कियों के साथ प्यार में, दोस्ती में धोखा करते हैं, छोड़ दीजिए, पछताएंगे। प्रेम करना, किसी की भावनाओं के साथ खेलना, लोगों को हवस की तरफ लेके जाना, अश्लीलताएं करना, वैश्यावृत्ति करना, ये सब गुनाह है। सुधरिए, अच्छे बनिए। राम को पूजते हैं, भगवान को पूजते हैं, नानक जी को पूजते हैं, तो सही रास्ते पे आए सभी लोग। अदरवाइज अगर आप सोचते हो कि मंदिर में प्रसाद चढ़ा दिया, मंदिर में घूंघट में जाके हाथ जोड़ लिए और बाहर आप कुछ भी करेंगे, ऐसे नहीं चलेगा। भगवान कण कण में है ऐसा कहा जाता है, तो इस बात को समझिए कि वो भगवान क्या आपकी चुन्नी में नहीं है, क्या आपके सलवार सूट में नहीं है, या आपके और वस्त्रों में नहीं है, और जगहों पे नहीं है, कहाँ नहीं है? भगवान हर जगह हर समय सबके बारे में सब कुछ जानता है, देखता है। इसीलिए अपने आप को ठगना छोड़िए। जो आप ये सोच रहे हैं कि हम ये कह देंगे ये तो हमारा अधिकार है कि हम कुछ भी पहने, कुछ भी ओढ़ें, कुछ भी उतारें, ऐसा नहीं है। ये आपका अधिकार नहीं है। आपका अधिकार है कि आप अपने कर्मों का चुनाव कर सकते हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि आपका अधिकार है कि आप कुछ भी पहने, कुछ भी हरकतें करें, तो आपका उस बात के लिए भगवान की तरफ से जो सज़ा दी जाएगी ऐसे लोगों को, वो सज़ा भुगतने का भी फिर आपका अधिकार होगा, क्योंकि उसमें आप मजबूर होंगे ऐसे लोग।